आज मैं बिल्कुल कुरकुरा खस्ता एकदम चटपटा namak pare बना रही हूँ। काजू namak pare बोलते हैं इसे, बिल्कुल छोटा छोटा बनाते हैं। इसकी आवाज़ सुने, कितना कड़क आवाज़ है, बिल्कुल कुरकुरा बनता है। चाय के साथ खाएंगे मज़ा आ जाएगा। इसे कम्प्लीटली ठंडा करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखकर महीनों खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगा। कम से कम एक महीना बहुत आराम से इसे खा सकते हैं और ज़्यादा सामान भी नहीं लगता है। जो namak pare हम बाज़ार से ख़रीदते हैं वो मैदे के बना हुआ होता है। घर पे बनाए गेहूं के आटे से बनाए बहुत ही खस्ता और कुरकुरा बनता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसमें मैं गेहूं का आटा ले ले रही हूँ, दो कप ले रही हूँ गेहूं का आटा। जिससे डेली रोटी बनाती हूँ वही आटा है। इसे मैं छान ली हूँ। गेहूं के आटे से बहुत बढ़िया ये namak pare बनेगा, काजू namak pare। ये देखने में काजू की तरह लगता है, लेकिन काजू से नहीं बना हुआ है, गेहूं का आटे से बना रही हूँ। और इसमें मैं एक बड़ा चम्मच भर के सूजी डालूंगी, इसे कुरकुरा और खस्ता होने के लिए। छोटे चम्मच से दो चम्मच है। सूजी से बिल्कुल और खस्ता बनता है, बहुत कुरकुरा बन जाता है। बस इतना ही डालें, ज़्यादा ना डालें। अगर ज़्यादा सूजी डाल देंगे तो बेलने में दिक्कत होगी जब इसे हम बेलेंगे। अब इसे कुरकुरा और खस्ता होने के लिए तेल डाल दे रही हूँ। मैं चार चम्मच तेल डाल दे रही हूँ। सरसों का तेल ना डालें, कोई भी रिफाइंड ऑयल, कोई भी तेल डाल सकते हैं जो आप अपने किचन में यूज करते हो। सरसों के तेल से टेस्ट अच्छा नहीं आता है। इसमें आधा चम्मच मैं नमक डाल दी हूँ और एक छोटा चम्मच इसमें डाल दे रही हूँ अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा मसल कर डालूँगी तो अच्छा फ्लेवर छोड़ेगी। नमक आप अपने स्वाद अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे इसे क्रश करके डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है और अजवाइन डाइजेशन में भी फ़ायदा करती है। आधा चम्मच इसमें मैं जीरा डाल दी हूँ, साबुत जीरा डाली हूँ। अब इसे मिलाऊंगी अच्छे तरीके से ताकि ये जो तेल डाली हूँ कोने कोने पहुँच जाए। आटे में हर जगह पहुँचना चाहिए, तभी खस्ता बनेगा ये namak pare। ये काजू namak pare बच्चे बहुत खुश होते हैं इसे देखकर। और अच्छे तरीके से मैं मिला ली हूँ। ऐसे मुट्ठी बांधेंगे तो ऐसे जुड़ना चाहिए। जब ऐसे कस के मुट्ठी बांधेंगे तो हल्का से जुड़ता है। बस इतना तेल काफ़ी है इसमें, चार चम्मच। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर थोड़ा सख्त आटा लगाऊंगी। इस namak pare के लिए लूज आटा नहीं लगाना है, जैसे एकदम नरम हो ऐसे नहीं लगाना है, टाइट आटा लगाना है। टाइट आटा लगाएंगे तो बहुत ही खस्ता बनेगा, एकदम कुरकुरा ये namak pare बनता है। आटा लगाकर कम से कम पंद्रह मिनट के लिए मैं छोड़ दे रही हूँ। थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाएगा ये आटा, तब बेलने में कोई दिक्कत नहीं होगी। पंद्रह बीस मिनट के रेस्ट बहुत ज़रूरी होता है, चाहे कोई भी आटा लगाएं। अब लगभग पंद्रह मिनट हो चुका है, थोड़ा सा और मसल लूँगी।
टाइट आटा रखेंगे तो बेलने में भी दिक्कत नहीं होगी, ये चिपकेगा नहीं, ना तो तेल लगाना पड़ेगा ना सूखा आटा, बहुत आसानी से इसे बेल लेंगे। अब मैं इसकी लोई बना ले रही हूँ बड़ी बड़ी। इसे बड़ी रोटी की तरह बेलना है। अगर टाइट आटा लगाएंगे तो ना तो इसमें बेलते समय तेल और ना सूखा आटा, बहुत आसानी से बेल लेंगे। मैं बेल कर दिखा रही हूँ अभी। इस तरीके से देखें, बिल्कुल नहीं चिपकता है ये आटा, क्योंकि बिल्कुल कड़ा लगाए हूँ। अब मैं बड़े से बेल ले रहा हूँ रोटी की तरह, जैसे बड़ी रोटी होती है। बहुत मोटा ना बेलें, बिल्कुल पतला कर लेंगे तो चलेगा। पतला रहेगा तो बिल्कुल कुरकुरा बनेगा namak pare. ये देखिए मैं उठा कर दिखा रही हूँ, जैसे खाने के लिए डेली रोटी बनाते हैं ना, बस उतना पतला होगा तब भी चलेगा, उससे मोटा ना बनाएं। अब मैं ढक्कन से काटूंगी ये काजू namak pare, इसमें छेद दिख रहा होगा आपको, इसे मैं नमकीन सेव बनाती हूँ और मैं इस ढक्कन से काटूंगी। मैं तीन ढक्कन दिखा दी हूँ आपको, जैसे भी आपके पास हो ले लें। इस तरीके से इसे दबा दबा कर काट लेंगे, इसे बच्चे भी कर लेंगे। ये देखिए आटा कड़ा रहेगा, थोड़ा सा दबाव देंगे तो ये कट जाता है। किसी भी बोतल के ढक्कन ले सकते हैं या छोटी सी कटोरी होगी उससे भी काट सकते हैं। तो मैं सारा काट के पहले तैयार कर ले रही हूँ, उसके बाद इसे मैं डीप फ्राई कर लूँगी। ये देखें कितनी आसानी से काजू namak pare कट जा रहा है। देखने में बिल्कुल काजू की तरह लगता है इसका शेप, और बहुत आसानी से कट जाता है। इसे धीमी आंच पे मैं सेकूँगी। चलती हूँ गैस की तरफ। तेल भी चेक करके आपको दिखा दूँगी, एक भी नहीं चिपकता है। एक ही प्लेट में सारा रख लेंगे तब भी। मैं सारा एक ही प्लेट में रखी हूँ, लेकिन चिपक नहीं रहा है। अब मैं एक डाल के दिखा रही हूँ। ज़्यादा गर्म तेल में इसे नहीं तलना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे तलें। जब थोड़ा सा इसमें कलर आ जाएगा तब गैस थोड़ा बढ़ा लेंगे, ज़्यादा नहीं, बहुत थोड़ा सा। और जब ये namak pare हम तेल में डालते हैं, डालने पर काफ़ी इसमें बबल्स आता है। जब ये बिल्कुल तल जाता है अच्छे तरीके से तब ये ख़त्म हो जाते हैं, तेल बिल्कुल स्थिर हो जाता है। अभी मैं आगे दिखाऊंगी। और लगातार उलट पलट कर इसे तलेंगे ताकि हर तरफ कलर बराबर आ जाए, कहीं कम कहीं ज़्यादा कलर ना आए, ऐसा अच्छा नहीं लगता है देखने में। और ये बिल्कुल कुरकुरा होता है। जब आप एक बार बनाएंगे खाएंगे तभी आपको यकीन होगा कि गेहूं के आटे के namak pare भी इतना अच्छा होता है। इसमें कितना बढ़िया गोल्डन कलर आ चुका है और तेल भी स्थिर हो गया है। इसे मैं निकाल ले रही हूँ। जब ये पक जाता है तेल बिल्कुल स्थिर हो जाता है। जब तक कच्चा रहता है तभी इसमें बबल्स दिखते हैं। ये आवाज़ इसकी सुने, बिल्कुल कड़क आवाज़ आ रही है। तो सेम तरीके से मैं और तल ले रही हूँ। गैस का फ्लेम लो रखें, इस बात का ध्यान दें।
इसे आप गर्मा गर्म चाय के साथ खाएँगे, मज़ा आ जाएगा। बाज़ार से कभी ख़रीदेंगे ही नहीं, घर के सामान से यह namak pare बन के तैयार हो जाता है। अगर कुछ सामान बाहर से ले आना रहता है तो सोचना पड़ता है, आज जाऊँ बाज़ार कि कल जाऊँ, कब ले आऊँ, कब बनाऊँ, ऐसे सोचना पड़ता है। गेहूँ के आटे से बना सकते हैं, घर में गेहूँ का आटा सभी के रहता है, थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, डीप फ्राई कर लेंगे, बढ़िया बनेगा। अगर समय से अजवाइन उपलब्ध हो या जीरा थोड़ा सा डाल लें, तब और अच्छा टेस्ट आ जाएगा। ये भी तल चुका है, इसे मैं निकाल ले रही हूँ। अगर यह वीडियो आपको ज़रा सा भी यूजफुल लगे तो अपने फैमिली और मित्रों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हों तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, प्लीज़ मैं आप सबसे निवेदन कर रही हूँ। अब namak pare मैं तल के तैयार कर ली हूँ, कितना कड़क आवाज़ आ रही है। इसे कम्प्लीटली ठंडा करके किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखकर एक महीना खाएंगे, ख़राब नहीं होगा। गर्मा गर्म चाय के साथ ही बहुत अच्छा लगता है। जब नमकीन खाने की इच्छा हो तो इस तरीके से बना लें, थोड़े से आटे में बहुत ज़्यादा बन जाता है। मैं इसमें एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दे रही हूँ। ये बिल्कुल कड़क बना रहता है। एक बार इस तरीके से आप गेहूं के आटे के namak pare बनाएं। आपका ये मिनी namak pare कैसे बना, अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। इसका ढक्कन टाइट करके रखेंगे तो ये बिल्कुल नरम होगा ही नहीं, करारा बना रहेगा। बड़े और बच्चे सभी पसंद करेंगे, बाज़ार से लाना भूल ही जाएंगे। मैं चाय बना ली हूँ, चाय के साथ ये बहुत ही अच्छा लगता है। बारिश के सीज़न में तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। और जब थोड़ा बहुत नमकीन खाने की इच्छा होती है तो इस तरीके से अगर आप घर में बना कर रखे रहेंगे तो बच्चे बाज़ार जाएंगे ही नहीं।